नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का आज के सेशन में Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइज, आज के सेशन में हम लोग छत्तीसगढ़ में 24 अप्रैल को होने वाले पटवारी के पेपर में आए गए तमाम 30 क्वेश्चंस का डिस्कशन बहुत डिटेल में करेंगे। बट सेशन के शुरू होने से पहले कई बच्चों का एक सवाल होता है कि सर ये 30 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें कितनी वक्त देना चाहिए? तो मेरा जवाब होगा कि ये डिपेंड करता है कि आपकी अप्रोच क्या है। अगर आपकी अप्रोच बहुत बेसिक है तो हो सकता है इस 30 क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको 40 से 50 मिनट भी लग जाए, लेकिन अगर आपकी अप्रोच बेहतरीन है तो मुझे लगता है कि पेपर 15 मिनट का ही था बस। ठीक है, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं किन किन टॉपिक को एग्जामिनर ने टच किया है, किन किन टॉपिक से क्वेश्चन को उठाया है। चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर आप देखें तो यहां पर ध्यान से देखिएगा। चलिए अगर देखिएगा तो क्वेश्चन जहां से बना है वो क्वेश्चन है आपका, देखिए सिंप्लीफिकेशन से इन्होंने दो क्वेश्चन उठाया है, रेशियो एंड प्रपोर्शन से एक क्वेश्चन, अलजेब्रा से तीन क्वेश्चन उठाया था, एलसीएम और एचसीएफ से दो है ना, दो क्वेश्चन उठा लिया है, परसेंटेज से दो क्वेश्चन, प्रॉफिट एंड लॉस से दो क्वेश्चन, सर्ट्स इंडाइसेस से चार क्वेश्चन उठाया इन्होंने, नंबर सिस्टम से तीन क्वेश्चन, हालांकि नंबर सिस्टम का एक पार्ट है एलसीएम और एचसीएफ जो अलग से मैंने दो क्वेश्चन दिखा दिया। अगर टोटल बात करें नंबर सिस्टम से तो पांच क्वेश्चन उठाया उन्होंने। ठीक है, मेंसुरेशन से तीन क्वेश्चन, ज्योमेट्री से अकेले चार क्वेश्चन यहां से देखने को मिला है, एस आई सी आई से दो क्वेश्चन और टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से सिर्फ एक सवाल रहा है। तो इसको देखने के बाद अब बच्चे प्रिपरेशन के दौरान एक स्ट्रेटजी तो बहुत क्लियरली बना पाएगा, क्योंकि प्रिपरेशन के दौरान याद रखिएगा आपका स्ट्रेटजी ही काम आती है कि किस टॉपिक को कितनी वक्त देना चाहिए मुझे, किस टॉपिक से लगातार देखिए कि तीन साल चार साल का पेपर उठाइए, किस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं आ रहा तो उसको तो उतना ही समय देना है जितना का क्वेश्चन उसमें आता है। क्लियर है? अब उसमें क्या होता है, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो पेपर के आठ दिन जब बच जाती है ना तो उसको लगता है कि आठ दिन में हम ये पढ़ लूं वो पढ़ लूं, मतलब वो मैथ्स को टॉनिक की तरह पी जाना चाहता है। क्लियर है? ये वो स्टूडेंट होता है जो सफलता की सीढ़ियों को चंद कदमों से चढ़ना चाहता है, जो संभव नहीं है। ठीक है, फिर भी उस बच्चे के लिए मैं एक काम और करना चाहूं कि चलिए आप देख लीजिए कि आपका स्कोरिंग टॉपिक क्या क्या है। अगर आपको उन आठ दिन में अगर बहुत अच्छा रिवीजन करना है तो मुझे लगता है सिर्फ ये सात टॉपिक आप देख लीजिए, इन सात टॉपिक से करीबन इक्कीस क्वेश्चन पूछा गया है। और अगर आप इसमें और तीन टॉपिक ऐड कर दो, अगर इसमें और आप तीन टॉपिक को अगर ऐड कर दो तो उस टॉपिक होगा परसेंटेज। ठीक है, परसेंटेज से दो क्वेश्चन, ठीक है, profit and loss, profit loss से दो क्वेश्चन, क्लियर है, और यहां से एस आई सी आई से, एस आई एंड सी आई से आपका दो क्वेश्चन देखने को मिला है, तो छह क्वेश्चन और। अगर टोटल बात करें तो दस चैप्टर से हमारा 90% क्वेश्चन कवर हो गया है। और यही ट्रेंड आपको देखने को मिल रहा है पटवारी में कई साल से। अगर इन दस टॉपिक को अगर अच्छे से करके जाते हो तो याद रखिए 80 टू 85% से 90% तक के आपके मार्क्स कवर हो सकते हैं इन दस टॉपिक के। क्लियर है क्या? आइए अब बात करते हैं कि वो किन किन क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आइए कि क्या हमारा अप्रोच होगा क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। आइए गाइस, एक बेहतरीन अप्रोच के साथ सारे क्वेश्चंस को डील करना शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे गाइस जा चुका है इस एलसीएम और एचसीएफ से। पहला क्वेश्चन पढ़िए, दो संख्याओं का है ना लघुत्तम समावर्तक 1900 कितना 20 है तथा महत्तम समावर्तक कितना 16 है, मतलब एलसीएम और एचसीएफ दोनों दिया हुआ है और उसमें से एक संख्या का मान 128 दिया हुआ है। तो आपको एक छोटा सा अप्रोच पता होगा ना, एक रिलेशन हम लोग एलसीएम एचसीएफ में जानते हैं कि दो नंबर का एलसीएम है ना, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर क्या होता है, दोनों नंबर का प्रोडक्ट होता है दोस्त। क्या होता है, दोनों नंबर का प्रोडक्ट, जिसका इसका मान दिया आपको चिपका देना, सिंपल। एलसीएम का मान कितना दिया गया समझिएगा 1920, एचसीएफ का कितना मान दिया है 16, बस चिपका देना, बात खत्म। सर एक नंबर N1 का मान दिया है 128, ठीक है, और N2 पूछा गया दूसरी संख्या, तो चलिए टेबल पढ़ लीजिएगा, 16 से 8 बार में कटा दीजिएगा है ना, और 8 से जब कैंसिल करेंगे इस टर्म को तो कट जाएगा आठ दूनी सोलह और है ना आठ चौका बत्तीस, मतलब 240। तो अब यहां से बता सकते हैं कि जो दूसरी संख्या है N2, यही पूछा गया था 240, क्लियर है, 240 is your right answer. कौन सा ऑप्शन है आपका, बी ऑप्शन। मैं उम्मीद करता हूं पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्लियर रहा होगा, क्लियर है, 240 जो राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक एल्जेब्रा से बहुत ही एल्जेब्रा का खूबसूरत सा सवाल है, बहुत बेसिक सवाल है, मैं उम्मीद करता हूं इस तरह सवाल आप लोग बिल्कुल किए होंगे। आइए बात करते हैं, सवाल क्या है। सवाल है कि x minus one upon x equal to one by two, और पूछा क्या था ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एल्जेब्रा में पहले आप अलग कर लो, पूछा क्या था उस पर थोड़ा काम कर लें। पूछा यहां पे था find four x square plus four upon x square. मुझे लगता है फोर यहां पे कॉमन कर लें आप, बड़ा सिंपल होगा। जैसे फोर कॉमन करेंगे आपको है ना, आपका लक्ष्य दिखने लग जाएगा, समझिए यहाँ पे। तो सर ये x square plus one upon x square, बोले हाँ सिंपल चाहिए मुझे। तो आप मुझे बताइएगा कि इसमें क्या करूं मैं, समझिए। अब इसमें सीधा दोनों तरफ होल स्क्वायर कर दीजिए ना, खत्म सवाल यहीं पे, ठीक है। इसका होल स्क्वायर कर दीजिए आप, यहाँ से भी इसका होल स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। होल स्क्वायर करेंगे तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर ब्रेक हो जाएगा गाइस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस वन अपन है ना, one upon x square minus two into x into one upon x, और अगर राइट साइड देखें तो वन बाई टू का होल स्क्वायर क्या होगा दोस्त, वन बाई फोर। क्लियर है। ये एक्स और एक्स को क्या करते हैं हम लोग, कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। अब देखिएगा हमारा आंसर दिख रहा है सीधा सीधा, जो x square plus one upon x square. अब ध्यान से देखिएगा इस क्या होगा, ये जो माइनस टू इधर दिख रहा है ना, इसको उधर भेज दूं क्या, तो क्या होगा, प्लस हो जाएगा, सिंपल है। तो सर वन बाई फोर में क्या होगा, ये ऐड हो जाएगा, हम बोले हाँ ठीक है। तो आप देखिए सॉल्व कर लीजिएगा, चार दूनी आठ प्लस एक, नौ बटे कितना हो गया चार। तो अब इसका मान को यहां से उठाना है और यहां चिपका देना है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ पे चिपका दीजिएगा फोर इंटू और x square plus one upon x square का मान अभी आपने जस्ट फाइंड किया नाइन बाई क्या फोर, फोर से फोर कैंसिल करेंगे और हमारा आंसर क्या हो जाएगा गाइस नाइन। तो जिन बच्चों ने नाइन आंसर टिक किया था है ना, तो बिल्कुल सही है। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन ए। क्लियर है क्या, आपके ऑप्शंस कौन थे गाइस, ऑप्शन ए, ठीक है। उम्मीद करते हैं बहुत सिंपल सवाल था, मुझे लगता है एक स्टेप का सवाल था, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं था। आइए आपकी स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ आगे बढ़ते हैं।
एक बहुत ही खूबसूरत और आसान सवाल बना था हमारा परसेंटेज से, ठीक है। आइए बात करते हैं परसेंटेज से। बोला 40% ऑफ ए नंबर इज 20, तो उसी संख्या का 100 मतलब सिर्फ 25% पूछा है कि क्या होगा। तो यार ठीक है, एक बात समझिएगा, दुनिया की कोई भी नंबर है ना वो अपने आप में 100% होती है। अगेन आप भी अपने आप में 100% हो, क्लियर है। तो सबसे पहले तो हम उस संख्या को निकाल लेते हैं, उसके बाद उसका 25% निकालना मतलब 1/4 निकालना बहुत आसान होता है, ठीक है। चलिए बिल्कुल एक्स वाई मानने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। चलिए बात करते हैं। हमने बोला कि 40% का मान कितना दिया आपको, 20। हमारा अप्रोच है कि भाई हम 100% निकालेंगे वो नंबर निकल जाएगा। तो आप मुझे बताइएगा कि 40 को 100 कैसे बना सकते हैं। तो आप बोलेगा सर 40 को 100 बनाने के लिए हमको 2.5 से इंटू करना होगा। तो अगर लेफ्ट हैंड साइड इंटू करोगे तो राइट भी कर दो ना, क्या दिक्कत है। तो सर इसको भी 2.5 से इंटू करो, क्योंकि हम 100 क्यों बना रहे हैं, क्योंकि नंबर अपने आप में 100% होगा, बात खत्म। तो अब यहां पर 100% का जो मान आपको दिख रहा होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि 20 गुना ढाई करेंगे तो 50 होगा। मतलब सर ये संख्या हमारा मिल चुका है, यही हमारा है नंबर। क्लियर है क्या, यही हमारा है नंबर। अब तो सवाल में कुछ खास नहीं, बोला कि सर नंबर का 25% बताइए ना। तो आप मुझे बताइएगा कि नंबर 50 है, इसका पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट पूछा है, तो 25% आराम से निकाल लीजिए 50 और 25% का मतलब एक बटे कितना होता है 4। जब कैंसिल करेंगे तो आपके पास आंसर होगा 12.5। क्लियर है क्या? तो 12.5 is your right answer. अगर कौन सा ऑप्शन है एक बार आप देख लीजिए फटाफट से, ऑप्शन से कौन सा यहाँ पे दिया हुआ, डी ऑप्शन। क्लियर है, तो डी ऑप्शन सही है, ठीक है। तो एक छोटा सवाल था, बिल्कुल एक्स वाई मानने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए, बड़ा बेसिक सवाल हम लोग कर लिए, ठीक। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस, एक बहुत ही खूबसूरत और आसान सा सवाल है प्रॉफिट और लॉस से। क्लियर है? हालांकि सवाल में डिस्काउंट को भी मर्ज कर लिया है, जो कि नॉर्मल सी बात है। आप पिछले पेपर उठा के देख लीजिए, जनरली प्रॉफिट लॉस के सवाल को डिस्काउंट के साथ मर्ज करना लाजमी है, ठीक। बट सवाल बहुत आसान है, मैं आपको दो तरीके सवाल को डील कर देता हूं, बहुत ज्यादा है नहीं। अगर आपके पास 10 से 12 सेकंड भी है तो सवाल को आप निपटा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं पेपर में, ठीक। Price of a cycle is market कितना 1150, मतलब मार्केट में इस वस्तु को कितना चिपका के उतार दिया, 1150 रुपए। मार्केट प्राइस कितना 1150। उसमें से ये क्या किया है, अंकित मूल्य, भाई वही तो होती है जिस प्राइस को आप मार्केट में उतार देते हो वही तो अंकित मूल्य है। अंकित मूल्य पर 15% की छूट दिया है, उसके बावजूद उसको लाभ कितना हो रहा है बताइएगा, 15%। तो लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस क्या होगी। देखिए पहले तो आपका डिटेल बता देता हूं थोड़ा सा कि यार देखो इस तरह के सवालों में आपको एक ही कॉन्सेप्ट पढ़ा के रखा हूं कि सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस के बराबर कर दो, सवाल को निपटा दो, खत्म। सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस के बराबर, चलिए देखिएगा, ठीक है। एसपी को मन में एक ही ख्याल रखिए, लिखने की जरूरत मुझे लगता है पेपर में नहीं पड़ना चाहिए, बस अप्रोच होना चाहिए, ठीक है। तो सेलिंग प्राइस पे हम कैसे पहुंचेंगे अगर हम कॉस्ट प्राइस पे खड़े हैं तो, तो हम बोले कॉस्ट प्राइस पे खड़े हैं तो आपको कितना लाभ हो रहा है, तो आप बोलोगे सर 15% लाभ, मतलब 115 में बेचे होंगे सामान को, 115 बटे 100, जैसे इसको मल्टीप्लाई कर दिया हमारा क्या बन गया, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस पर एक और तरीके से पहुंच सकते थे, याद रखिएगा, किससे दोस्त, मार्क प्राइस। सर ये मार्क प्राइस पर डिस्काउंट दिया गया पंद्रह, पंद्रह परसेंट डिस्काउंट का मतलब सामान इसको पचासी में मिला होगा। क्लियर है क्या? आप कुछ मत करना, सौ से सौ लिपटा दो, पांच से कटा देंगे सत्रह बार में, सत्रह पच्चे पचासी, और यहां से पांच से कटा देंगे तो ट्वेंटी थ्री टाइम्स। तो अगर एमपी को उधर लाएंगे तो ट्वेंटी थ्री उधर डिवाइड हो जाएगा, ये समझिएगा। तो ये सीपी और एमपी का सिंपल एक लाइन का सवाल है। क्लियर है? तो सर ये हो जाएगा कितना, सत्रह और बटे कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। ये क्या निकल गया आपका, ये निकल गया हमारा रेशियो। और आइए सवाल एक बात क्या बोला समझिएगा, सवाल क्या दिया है यहाँ पे समझिए, इतना में ही सवाल खत्म कर देंगे। सवाल यहाँ पर ये बोल रहा है, सवाल ने मुझे बोल के रखा है कि सर ये तेईस का मान सवाल आपको कितना दिया पता है, ग्यारह सौ पचास। देखिए हम बोल रहे हैं कि नहीं यार मार्क प्राइस तो तेईस रुपया, सवाल बोल ना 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 तेईस नहीं है, ग्यारह सौ पचास। हम बोले जब तेईस का टेबल पढ़ दूं, तेईस पंचे एक सौ पंद्रह मतलब एक का मान आ गया कितना दोस्त, पचास, और एक का मान पचास मतलब सत्रह का मान आप बोल सकते हैं कि सर पाँच है ना पचास से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो सत्रह पच्चे पचासी मतलब आठ सौ पचास जो है सो आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो कौन सा ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शंस कौन से आपके हैं एक बार आप है ना देख लीजिए, ऑप्शंस आपके सी है। क्लियर है क्या? तो एक और खूबसूरत सवाल है, बट मेरा मानना है कि पेपर में अगर इतना भी करते हैं तो टाइम बच सकता था। रुक जाइए, पेपर में और हम टाइम बचा सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा। इसको मैं रफ कर रहा हूं, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे रफ कर रहा हूं, मैं उम्मीद करता हूं इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेंगे, ठीक है। चलिए इसको जल्दी करने का क्या अप्रोच हो सकता था समझिएगा। कभी भी किसी प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन में याद रखिएगा कि अगर डिस्काउंट भी दिया जाए, प्रॉफिट भी दिया जाए और सीपी और एमपी की रेशियो की जरूरत पड़े तो आप डायरेक्ट एक रिलेशन को याद रखिए, सीपी और एमपी की रिलेशंस डायरेक्ट याद रखिएगा। सीपी के नीचे लिखिए हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट और मार्क प्राइस के आगे नीचे लिखिएगा हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट। अब मुझे बताइए डिस्काउंट कितना, पंद्रह, तो सौ में पंद्रह घटाओ, डायरेक्ट पचासी लिखिए ना, एक स्टेप चुराना सीखिए एग्जाम में, ठीक है। और प्रॉफिट कितना, पंद्रह परसेंट, ठीक है, तो सौ में पंद्रह जोड़ कितना हो जाएगा, एक सौ पंद्रह। कुछ नहीं करना है, देखिए पांच से कटाइएगा ये हो जाएगा सत्रह और ये कितना हो जाएगा तेईस। और आप मुझे बताइएगा पेपर में इस तेईस का मान आपको कितना देके रखा, आप मुझे बताइए, इसी तेईस का मान तो पेपर में दिया आपको अभी, इसी तेईस का मान तो आपको दिया था ग्यारह सौ कितना पचास, तो सर इसको कैंसिल करेंगे तो एक का मान कितना होगा दोस्त पचास, और आपको मान क्या था सत्रह का, तो भाई क्या कहोगे बोलो, सत्रह गुने पचास कर दीजिए, आंसर आ जाएगा कितना आठ सौ पचास। तो ये वो तरीका है जहां से मुझे लगता है कि टाइम थोड़ा सा बच सकता था पेपर में। क्लियर है क्या? वो भी तो ये तो मैं लिख दिया ना, आप तो यहां से डायरेक्ट यहां तक ही सफर तय करोगे, स्वाभाविक थोड़ा ये बीच वाला लिखोगे क्योंकि आप एक्सपर्ट हो जाओगे उसमें। क्लियर है? चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे होगा, चलिए बात करते हैं, ठीक है। सर्च इंडाइसेस की खूबसूरत सवाल है बट टफ नहीं है, कोई बच्चा इसको टफ ना बता दे, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं। सवाल में क्या दिया, सवाल में दिया हुआ था कि एम का मान दिया हुआ है, तो पहले एम को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है भाई। चलो M को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूं। M का जो मान दिया हुआ है root seven minus root five upon, ठीक है, root seven plus root five. आप इसको रेशनलाइजेशन करिए ना पहले, बहुत है ना, एक देखिए इसमें दो पार्ट को सॉल्व करना, बट एक ही पार्ट को सॉल्व करना और एक पार्ट अपने अप्रोच से सॉल्व नहीं करेंगे। क्लियर है? तो सर रेशनलाइजेशन करने तरीका क्या होता है, हम बोले क्या करना है, ऊपर नीचे क्या करना होगा, है ना, नीचे जो है जो साइन है इसका अपोजिट साइन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो क्या हो जाएगा रूट सेवन है ना, ये minus root five upon root seven minus का रूट फाइव, ठीक है। आइए ऊपर में तो आपको दिख रहा होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर बन गया, तो ऊपर में जो मान आ रहा है root seven minus root five का क्या होल स्क्वायर, क्लियर है। और नीचे अगर आप देखेंगे तो a plus b into a minus b का क्या कॉन्सेप्ट है भाई, a square minus b square. तो ए के जगह पर हम रूट सेवन चिपका देंगे, क्लियर है, और इसका होल स्क्वायर कर दीजिए आप, और माइनस रूट फाइव का क्या करेंगे गाइज होल स्क्वायर, ठीक है। सर इसको क्या करना होगा, हम बोले ब्रेक कर ले, एक तो ब्रेक करना ही पड़ेगा आपको। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर कैसे ब्रेक करोगे आप, इसको ब्रेक कर लीजिए, इसको ब्रेक करेंगे हम रूट सेवन का होल स्क्वायर, डायरेक्ट स्टेप ले सकता हूं क्या, देखिए रूट सेवन का होल स्क्वायर, चलिए लिख लेता हूं पूरा स्टेप, ठीक है। आइए रूट फाइव का होल स्क्वायर और minus two into root seven into root five, ठीक है। और नीचे तो आप देख सकते हैं सर रूट सेवन का अगर आप स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा सेवन, और ये है ना रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव। अगर आप नजर थोड़ा डालें तो एक स्टेप में नीचे लेना चाहूंगा यहाँ पे, तो ये क्या हो गया रूट सेवन का स्क्वायर क्या होगा सेवन होगा, सेवन और फाइव डायरेक्ट लिख रहा हूँ ट्वेल्व एक स्टेप में, ठीक है। माइनस ये हो जाएगा two under root thirty five और ये हो जाएगा कितना हमारा टू। तो मैं चाहूंगा टू से इसको कैंसिल करूंगा सिक्स टाइम और इसको टू हटा दूंगा, मतलब यहां से आप लिख सकते हैं six minus root thirty five. ये किसका मान निकला एम का। ध्यान सुनिएगा, अगर एम का मान निकल गया ना तो वन अपॉन एम तो बस देखिए तुरंत निकाल लेंगे, वन अपॉन एम यही निकाल दूं क्या, स्पेस यहां निकाल देता हूं, चलो ध्यान सुनिएगा। तो यार वन अपॉन एम तो इसका जस्ट रिवर्स हो जाएगा, तो वन अपॉन एम का डायरेक्ट मान इसका रिवर्स है, देखो ना इसको पलट दोगे आप, ठीक है, तो पलट दोगे तो इसका मान जो है ना माइनस में आया वो क्या हो जाएगा प्लस में आ जाएगा, तो सिक्स प्लस क्या हो जाएगा अंडर रूट थर्टी फाइव, ठीक है। अब क्या बोला था सवाल बोला था जरा जोड़ दो, हम बोले ठीक है जोड़ देता ही, तो दोनों जोड़ना ही तो है। इसको मैं हटा दूं क्या, इसको इस पोर्शन को थोड़ा सा हटा रहा हूं मैं, ठीक ठीक है। इस पोर्शन को उम्मीद करता हूं कि आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, है ना, ठीक है। चलिए डेटा मुझे याद हो गया, चलिए हम्म तो m plus one upon m, सवाल टफ नहीं है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। चलिए बात करते हैं। इसका मान था six minus under root thirty five, clear है, और इसकी मान हमारा था six plus under root thirty five, तो ये आप कैंसिल कर सकते हैं, सिक्स और सिक्स आंसर क्या हो जाएगा गाइज आपका ट्वेल्व हो जाएगा। तो बहुत सिंपल है, आंसर ट्वेल्व। कौन सा ऑप्शन आपका बी, क्लियर, टिक कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। नंबर सिस्टम का एक बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है जो कि डिविजिबिलिटी को थोड़ा सा मर्ज करने की कोशिश किया, बहुत ही आसान सवाल है। बोला सर 500 और 1000 के बीच 6 से विभाजित होने वाली संख्याओं का की क्या संख्या है, कितने ऐसे टर्म है जो 6 से डिवाइड होगा 500 और 1000 के बीच। सबसे पहले पता लगा लीजिएगा कि 500 से जस्ट ठीक पहले कोई ऐसा नंबर है क्या जो 6 से भाग लगेगा। तब बोलोगे सर कैसे पता करूं, हम बोले पता करते ना, सिंपल भाग दीजिए, ठीक है। आप पहले 6 से एक बार डिवाइड करके देख लीजिए, आप 500 को पता चल जाएगा। अगर आप देखिएगा कि 6 से भाग देंगे तो कितना होगा, 8 बार में कितना जाएगा 48, अगर बचेगा कितना 2 यानी कि 20। तो आप देखिए 20 के जगह पर अगर 24 होता ना तो 6 पूरी पूरे से क्या करता, कट जाता, मतलब ये 4 की कमी पड़ रहा है। तो एक बात तो यहां से कंफर्म हो गया कि अब यहां पर अगर 504 होता तो पता चल जाता, मतलब फर्स्ट नंबर है ना, फर्स्ट नंबर हम लोग पता कर लिए 504 है, देख लो ना आप, क्योंकि 20 बच रहा है ना, 24 होता उसके जगह पर तो डेफिनेटली हम 6 से कैंसिल कर देते, मतलब पहला नंबर 504 है, डन। ठीक उसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, अगर 6 से डिवाइड कर लीजिए 1000, 1000 से ठीक जस्ट पहले कोई नंबर ऐसा है क्या जो 6 से डिवाइड होगा, तो आप एक बार डिवाइड करके देख लेंगे। देखिए 6 है ना, एक 6 हो गया कितना हो जाएगा, बच गया 4, और यहाँ पे कितना होगा 40, 6 से डिवाइड करो कितना बार में 36 बार में गाइस, और फिर से बच गया कितना हमारा 4, और ये 0 आ जाएगा फिर से है ना 36, मतलब कितना बच रहा है 4, ठीक है, क्या बच रहा है हमारा 4। मतलब अगर 4 इसमें से कम कर दिया जाए ना तो जो लास्ट जो नंबर होगा हमारा ना, ये लास्ट नंबर, तो ये लास्ट नंबर हमारा क्या हो जाएगा 996, ठीक है। तो फर्स्ट और लास्ट नंबर अगर पता चल गया ना तो हम सवाल को कर लेंगे। इसको मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है, चलिए इसको मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है, चलिए इसको हटा दें, इसको हटा रहा हूँ, ठीक है भाई। अब आपको पता होगा कि नंबर ऑफ टर्म निकालने की छोटा सा बेसिक कॉन्सेप्ट होता है, फार्मूला होता है, मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है, एकदम नॉर्मल सा सवाल था, ठीक है, ठीक। आइए इधर बात करते हैं, नंबर ऑफ टर्म कैसे निकालते हो आप, नंबर ऑफ टर्म कैसे निकालते हो, तो लास्ट टर्म, ठीक है, लास्ट नंबर, ठीक, first number upon common difference, तो कॉमन डिफरेंस तो 6 का चलेगा, स्वाभाविक है भाई, है ना, तो कॉमन डिफरेंस 6 का चलेगा और प्लस क्या हो जाता था 1। ये कहां से आया है, एपी में अगर आप पढ़े होंगे ध्यान होगा आपका, तो बस मान को प्लग इन कर दीजिए ना, यहां से प्लग इन करते आंसर आ जाएगा आपका। तो 996 माइनस समझिएगा 504, ठीक है, डिवाइड बाय 6, और ये प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस 1, ठीक है दोस्त। चलिए तो ये हो जाएगा 404 है, ठीक है। आ देखिए तो जब इसको माइनस कर रहे होंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, ये ये हो जाएगा 2, ये हो जाएगा 9 और 492 डिवाइड बाय 6 और ये प्लस 1, इसको कैंसिल कर दिए, 82 टाइम्स कैंसिल होगा दोस्त, और 82 प्लस 1 कितना हो जाएगा 83, मतलब टोटल अगर बात करें तो 83 टर्म था। क्लियर है क्या? तो बस इतना से याद रखिएगा, last term minus first term upon common difference plus 1, ठीक, ये बेसिक फार्मूला होता है, लेकिन आप लोग बिल्कुल देखें कि हम लोग टर्म को निकालना बड़ा आसानी से सीख गए, ठीक है। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। एक बहुत ही सिंपल सा सवाल पूछा गया था मेंसुरेशन से, मैं उम्मीद करता हूं कि ज्यादा तकलीफ नहीं होना चाहिए बच्चों को। एक रेक्टेंगल यानी एक आयत है जिसकी लंबाई और चौड़ाई पे एक रेशियो दिया हुआ है, तो लंबाई और चौड़ाई का रेशियो क्या दिया एक बार नजर डाल लीजिए। लंबाई अगर 8 है तो चौड़ाई कितना दोस्त 5 है, ठीक है। तो सवाल बोल रहा है कि सर जो इसकी चौड़ाई है ना वो लंबाई से 60 कम है, बट हमने रेशियो से ऐसा नहीं देखा, हमने रेशियो से देखा कि नहीं सर ये 3 कम है, देख लीजिए ये 8 है तो ये 5 है, कितने कम है 3। सवाल बोला नहीं, नहीं 3 कम नहीं है 60 है। हम बोले ठीक है मेरा 3 का मान आपके 60 के बराबर, तो यहां से एक रेशियो का मान बता पाएंगे क्या, तो आप एक का मान यहां से क्या बोलेंगे बोलिएगा 20, और एक का मान जब 20 आए इसका मतलब आप यहां से तुरंत क्या कर पाएंगे, ये 8 का मान बता देंगे कि सर ये होगा 160, और ये 5 का मान बता देंगे आप कि अगर 20 से गुना कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा 100। ठीक है, तो इस तरह से हमारा लंबाई और चौड़ाई हमारा निकल चुका है। और परिमाप पूछा था तो रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है, नहीं हिंदी में इसको क्या बोलते हैं मेरे परिमाप। तो पेरीमीटर निकालने का बेहद आसान सा फॉर्मूला होता है टू इंटू एल प्लस क्या बी, बस मान को चिपकाना है और आंसर आपके पास होगा। चलिए चिपका देते हैं। ये 2 यहां पर आप देख सकते हैं सर ये 160 और ये प्लस क्या होगा 100। ठीक है, तो आप देखिएगा कि 2 इंटू टू सिक्सटी यानी 26 दूनी कितना होता है 52, मतलब 520 is your right answer. Clear है क्या? तो ये आपका सही जवाब है। देख लीजिए कौन सा ऑप्शन से इसको टिक करिए, आगे निकलिए, ऑप्शन नंबर सी है, तो एक बार आप जरूर देख लीजिएगा कि option number C is right answer. तो उम्मीद करता है कि ये भी क्लियर रहा होगा, बहुत ही बेसिक सवाल रहा है, इसमें ज्यादा वक्त देने की जरूरत नहीं पड़ेगा आपको। एक ज्योमेट्री से बहुत ही आसान एक खूबसूरत सवाल पूछा है, मैं चाहूंगा दोस्त कि आइए इस पर बात कर लेते हैं एक बार। ठीक है, चलिए डरिएगा मत, कैलकुलेशन नॉर्मल है, पेपर में बिल्कुल भी कैलकुलेटिव क्वेश्चन नहीं आया है। आइए बात करते हैं। सर एक त्रिभुज में कुछ ट्रायंगल का रिलेशन दिया हुआ है कि एंगल ए है ना upon four plus angle B upon four plus angle C है ना अपॉन फाइव बराबर 41 डिग्री। आप एक नजर डालिएगा, एक बार में इन तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा 20 हो जाएगा। कितना होगा दोस्त 20 होगा। ठीक है, आइए क्या होगा 20। अगर आप 20 की बात करते हैं तो ये 4 से डिवाइड करो कितना होगा 5, तो ये 5 टाइम्स हो जाएगा, 5 times of angle A plus अगर 4 से डिवाइड करो 5 तो ये भी हो जाएगा क्या 5 टाइम्स ऑफ एंगल बी प्लस जब 5 से डिवाइड करें कितना होगा ये 4 टाइम्स ऑफ एंगल सी बराबर। अब देखिएगा 41 रहने दीजिएगा, एक नजर डाल लीजिए आप, ये 20 से इसको मल्टीप्लाई करो तो क्या होगा आपका रिलेशन, सर रिलेशन ये होगा कि 5 times of angle A plus 5 times of angle B plus 4 times of angle C बराबर इकतालीस गुने बीस डायरेक्ट लिख रहा हूं यहाँ पे, ठीक है 820। पहला इक्वेशन यहां से आ गया क्या, ठीक है, पहला इक्वेशन अगर यहां से आ गया तो मैं चाहूंगा कि इधर लिख दूं सेकंड रिलेशन। अच्छा ये बताइए, अगर आप ट्रायंगल पढ़ रहे हैं तो एक ट्रायंगल में क्या होता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों मान कितना होता है 180, मतलब एक रिलेशन हमें और भी ऑलरेडी पता है, तो आइए उस पर चिपका देता हूं इधर, ठीक है, उधर लिख देता हूं इसको मैं, ठीक, आइए एक बार इधर मैं लिख करके क्लियर करता हूं, प्लस फाइव टाइम्स ऑफ, एक मिनट, ठीक है, आप इमित इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्लियर है, इसकी स्क्रीन लीजिए, यहीं पे हम कर देता हूँ, ठीक है भाई, इसका मैं रफ कर रहा हूँ, चलिए ठीक है, इसको चलिए बात करते हैं, ठीक है। देखिए five times of angle A plus five times of angle B plus four times of angle C बराबर 820, ठीक है। और आप एक रिलेशन ये पढ़ के रखे हैं, रिलेशन क्या पढ़े एक बार देख लेते हैं कि सर हम तो पढ़े थे angle A plus angle B और प्लस एंगल सी जो होगा वो 180 होगा, लेकिन सवाल में आपसे क्या पूछा था पता है, एंगल ए और बी, सी नहीं चाहिए आपको, तो नहीं चाहिए तो उसको कैंसिल कर दो ना आप, उसमें क्या है। चलिए कैसे कैंसिल होगा सी, सर यहाँ तो चार है, यहाँ तो चार से है ही नहीं, हम बोले पूरे इक्वेशंस को इसको ना चार से क्या कर दो आप, इंटू कर दो, ठीक है। तो इंटू करके क्या करना, घटा देना, सिंपली माइनस कर दो। तो जब माइनस करेंगे बादलों एक बात देखिए अब यहाँ पे कि चार से जब इंटू करोगे तो ये क्या होगा, फोर सी फिर से कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पे फोर जगह फोर से इंटू करोगे तो फाइव टाइम्स ऑफ ए में फोर टाइम्स ऑफ ए जाएगा तो क्या बचेगा बताइएगा, ए सी बचेगा, ठीक है। ठीक उसी तरीके से five times of angle B में अगर फोर टाइम्स ऑफ एंगल बी जाएगा तो बचेगा क्या, सिर्फ बी बचेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचेगा सर, यहाँ पे सर 820 में से अगर अठारह चौक बहत्तर सात सौ बीस घटाएंगे तो एंगल क्या बचेगा, 100 बचेगा, 100 डिग्री। क्लियर है क्या? तो कौन सा ऑप्शन था एक बार आप देख सकते हैं, नजर है ना लगाइए कौन सा क्वेश्चन था आपका, ऑप्शन था सी, तो 100 डिग्री। बहुत टफ सवाल नहीं था, मुझे लगता है 20 से 25 सेकंड में सवाल को किया जा सकता था। क्लियर है? आइए आपके स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, एक बहुत ही खूबसूरत एक आसान सा सवाल ज्योमेट्री से पूछा गया है। मैं जानना चाहता हूं कि सवाल है ना, अगर एक बार भी आप सोचे होते तो अल्टरनेट एंगल के बारे में यानी है ना एकांतर कोण के बारे में तुरंत बन जाता, सवाल में कुछ खास था ही नहीं। अब देखिए ए बी और सी डी एक लाइन, दो लाइन पैरेलल लाइन है, हम क्या तीसरी लाइन को भी इसके पैरेलल ड्रॉ कर सकता हूं क्या? आप लोग क्यों नहीं कर सकते? हम एक लाइन इसके भी क्या कर लिए, पैरेलल ड्रॉ कर दिए। इससे पहले अगर आपको जानना होगा एकांतर कोण के बारे में तो मैं बताता हूं कि दो पैरेलल लाइन को अगर एक ट्रांसवर्स लाइन अगर क्या करती है, कट करती है, तो क्या होगा, ये एंगल अगर थीटा होगा तो दोस्त ये भी एंगल क्या होगा, थीटा। ये किससे होता है, अल्टरनेट एंगल, मतलब एकांतर कोण, सिंपल प्रॉपर्टी। तो आप बोलेगा सर ये अगर 40 है तो ये भी एंगल तो 40 होगा, खत्म, ठीक है। अगर ये 30 होगा तो ये भी एंगल कितना होगा, 30, और ये टोटल अगर एंगल पूछा तो कितना होगा, 30 और 40 जोड़ दो कितना हो जाएगा, 70 डिग्री। तो कौन सा ऑप्शन है आपका देख सकते हैं, सी ऑप्शन। क्लियर है? तो नॉर्मल सा सवाल था, ज्यादा वक्त इसमें देने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे गाइस ये रहा, ठीक है। आइए बात करते हैं, बैक टू बैक ज्योमेट्री से क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, और बहुत ही खूबसूरत और आसान सवाल पूछा है। ये समरूपता यानी सिमिलरिटी पे एक सवाल है जो कि बिल्कुल इसकी प्रॉपर्टी पे कुछ भी सवाल को घुमाया नहीं है, ठीक। बोला सर दो त्रिभुज क्या समरूप है, सिमिलर है, और मुझे पता है सर एक रिलेशन होता है, त्रिभुज अगर सिमिलर है तो उसके एरिया और उसके साइड के बीच में एक रिलेशन होती है, छोटी सी रिलेशन। मैं उम्मीद करता हूं रिलेशन आपको पता होगा, चलिए नहीं पता होगा तो मैं लिख देता हूं। तो ये ऑलरेडी इन्होंने बोल दिया कि भाई सिमिलर है, है ना, ट्रायंगल पी क्यू आर जो है सो सिमिलर है ट्रायंगल डी ई एफ, ठीक है। अगर सिमिलर है तो भाई इसका एरिया का रेशियो क्या होगा, तो देखिए यहाँ पे area of triangle P Q R upon Area of triangle D E F जो होगा इसका साइड्स का ना, दोनों साइड्स के रेशियो का स्क्वायर होगा। तो इसका साइड को एस वन मान लो, इसका साइड को एस टू मान लो, दोनों का क्या करें स्क्वायर है ना के बराबर होगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सर इसका रेशियो डायरेक्ट सवाल ही दे दिया हुआ, इसका रेशियो कितना दिया पांच, तो फिलहाल रेशियो दे दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक्स मानने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल कैंसिल हो जाएगा। और इसका मान आप क्या लीजिएगा सिक्स का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा कितना गाइस, ये हो जाएगा पच्चीस और ये कितना हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स। अब मान जिसका चिपका दीजिए, बस इसी का तो मान दिया हुआ था आपको, आपको इसी का तो मान दिया गया, इसका मान कितना दिया पचहत्तर, तो ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव। आप ध्यान सुनिएगा, आंसर एक लाइन में आ गया ना। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल जो पूछा था डी ई एफ, और ये आपका हो जाएगा कितना पच्चीस, और ये कितना हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स। पच्चीस से निपटा दीजिए इसको तीन बार में, और छत्तीस या एक सौ आठ होता, तो उम्मीद करते हैं कि जो एरिया आ गया गाइस, एरिया समझिएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल किसका, तो area of triangle D E F एक सौ आठ। तो जिन बच्चे का एक सौ आठ आंसर आया है बिल्कुल सही है, सेंटीमीटर स्क्वायर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर में इसको आप टिक करके निकल सकते हैं। कौन सा ऑप्शन है एक बार आप नजर डालिए, ऑप्शन सी। क्लियर है क्या? सही बात करते हैं, तो एक सौ आठ सेंटीमीटर बिल्कुल सही जवाब है। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। एक सवाल है, बहुत ही खूबसूरत सवाल है मेरे हिसाब से, ये एस आई सी आई का सवाल है, बट मैं जानना चाहता हूँ कितने बच्चे इसको फॉर्मूले से करो यार, बताओ। अगर आप फॉर्मूले से सवाल ऐसे करोगे तो टाइम कैसे बचा पाओगे बताइए, क्यों करें भाई फॉर्मूले क्यों लगाए बताओ। चलिए दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ है, मतलब दो साल का कंपाउंड इंटरेस्ट दे दिया यहाँ पे कितना आठ सौ बत्तीस, रेट कितना दिया गया आठ परसेंट। तो मैं एक ही बात बोला था, टाइम को देखते ही ना, टाइम अगर दो साल है ना, ठीक है, टाइम अगर दो साल है तो मैंने बोला था सिंपल आप पहले दो लाइन को ड्रॉ कर देना, फिर एक लाइन को रुक जाना, ठीक है, एक लाइन पर जाके। अगर टाइम तीन साल रहेगा तो पहले तीन लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर दो लाइन, फिर एक लाइन पे जाके रुक जाएंगे, ठीक है दोस्त। आइए बात करते हैं। तो सिंपल भाई आठ सौ अगर है तो भाई मुझे पता है कि ये फर्स्ट जो लाइन होती है ना वो सिंपल इंटरेस्ट को डिनोट करता है, ठीक है, और सिंपल इंटरेस्ट हर एक साल का इक्वल भी होता है। तो आठ सौ बत्तीस में एक बार क्या करेंगे, हिट एंड ट्रायल से यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे फोर हंड्रेड रख दीजिएगा, फोर हंड्रेड यहाँ भी रख दिए भाई। और आप मुझे बताइएगा ये जो लाइन है इसी से भरा जाता था, तो इसका अगर कोई बच्चा आठ परसेंट अगर निकालेगा तो इसका आठ परसेंट कितना हो गया, आठ चौका बत्तीस। तो फिर से देख लीजिए बिल्कुल आपका डेटा मैच कर रहा है, ये आठ चार और चार सौ कितना हो गया आठ सौ, दो साल का सिंपल इंटरेस्ट आठ सौ हो गया, और ये बत्तीस अगर जोड़ दिया जाए, इन्हीं को दोनों जोड़ने के बाद कितना हो जाएगा आठ सौ बत्तीस। तो आठ सौ बत्तीस देखो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट बिल्कुल मैच कर रहा है उससे, तो आपका सी आई उसका बिल्कुल मैच कर रहा है, मतलब सिंपल इंटरेस्ट का आंसर क्या हो जाएगा देख लो एक बार आप, एक बार आप देखिए यही आपका सिंपल इंटरेस्ट नहीं हो गया क्या बताओ। तो काहे पेन चला रहे हो भाई, इतना इतना सिंपल इंटरेस्ट क्यों पेन चला रहे हो बताओ, देख लो इतना करने में कितना लगेगा बोलो, पंद्रह से बीस सेकंड लगेगा। क्लियर है क्या? तो ये होगा आपका आंसर आठ सौ। कौन सा ऑप्शन है आपका क्लियर है? ऑप्शन आपका कौन सा है फर्स्ट, तो first option is right answer. Clear है? चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे फटाफट से करते हैं, ठीक। चलिए बहुत सिंपल। अच्छा ये तो कोई की जरूरत नहीं है, multiple of two rational number, तो भाई रेशनल नंबर ही होता है इसमें, है ना, दो परिमेय संख्याओं का जो प्रोडक्ट होता है परिमेय संख्या, इसमें कोई ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। एक और भी खूबसूरत और आसान सा सवाल है, बताओ इसके बारे में क्या बोलना चाहूंगा मैं। अब देखिए तीनों टर्म को लिख लीजिएगा, बोला है क्या अरेंज करो इसको, है ना, ऑर्डर क्या होना चाहिए, स्टार्टिंग विथ लिस्ट, सबसे छोटे नंबर से क्या करना चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए। तो देख लो ना यार क्या करना बताओ, थ्री का आप देखिए स्क्वायर है ना, एक हंड्रेड है, अंडर रूट हंड्रेड, डन। ये है हमारा फोर का स्क्वायर और ये हमारा अंडर रूट एटी। अब मुझे बताइएगा ये जो आपको दिख रहा है तो ये तो नाइन दिख रहा है यार, ये आपको सीधा सीधा दिख रहा है, ये क्या दिख रहा है टेन, और ये क्या दिख रहा है आपको बोलिएगा, ये सिक्सटीन। और ये जो टर्म है ना ये अंडर रूट एटी है भाई, एटी वन नहीं है। अगर एटी वन होता तो नाइन होता, मतलब आप बोल सकते हो सर ये जो टर्म होगा ना इसका मान नाइन से छोटा होगा, आप बोल सकते हैं सर, क्लियर है क्या? तो इसको अरेंज कर लीजिए, सबसे छोटा तो यही होना चाहिए क्योंकि नाइन से कम है, मतलब आप अंडर रूट एटी को सबसे क्या करें पहले रख दें, उसके बाद किसको रख दीजिएगा आप थ्री का होल स्क्वायर को, फिर आप रख दीजिएगा अंडर रूट हंड्रेड को, और सबसे आखिरी में रखिएगा फोर का स्क्वायर। कौन सा ऑप्शन आपका मैच कर रहा है एक बार आप देख सकते हैं, एक ही ऑप्शन से आपका I think कौन सा है ना ऑप्शन देख लीजिए एक बार, ठीक, जो भी ऑप्शन मैच कर आप देख सकते हैं, ठीक है, वही ऑप्शन है। तो उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा, इसमें कोई खास नहीं है। अच्छा इसका एक शॉर्ट ट्रिक भी होता है, अगर आप जानना चाहे तो मैं बताता हूँ फटाफट से। देखिए कुछ नहीं, अगर मान लो टू का पावर वन बाई टू दिया हुआ है पेपर में, three three to power by क्या दिया थ्री, अगर four to the power one by four दिया हुआ, अगर मैं बोलूँ इसमें कौन से बड़ा है कौन छोटा है, तो मैंने एक ही आपको अप्रोच बताया था, कोई डिटेल करने की जरूरत नहीं है। आप सीधा इसके पावर को देख लो, इसका बेस देखिए कितना है टू, इसका थ्री और इसका कितना है फोर। तो यार इन टू थ्री फोर का एलसीएम कितना होगा मैंने बताइए फटाफट से, कितना होगा हमारा बारह, ठीक है। तो बारह को क्या कर दो, वही बारह को क्या करना है, इस दो से डिवाइड कर दो, दो से डिवाइड करो क्या होगा, तो टू का पावर है ना, बारह को दो से डिवाइड करो कितना होगा छः। यहाँ पे देखिएगा, देखो बारह को तीन से डिवाइड करेंगे, थ्री का पावर कितना होगा गाइस फोर, ठीक है, और फोर से डिवाइड करिए कितना होगा, फोर का पावर कितना होगा थ्री, तो खत्म। यहाँ पर देखिएगा सब ये कितना हो जाएगा, इस, इसका इसका जो मान होगा कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर, इसका मान कितना हो जाएगा टू टू द पावर, ठीक है, इसका मान कितना होगा थ्री का पावर फोर मतलब एट्टी वन, और इसका मान कितना होगा सिक्सटी फोर। तो सबसे बड़ा पूछा है तो इसको भी मार सकते हो, क्लियर है क्या? तो इस तरह के सवाल आते हैं, अप्रोच इसका यही है, हालांकि ये उतना खास नहीं था, बहुत आसान सवाल था। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा रहेगा, चलिए बात करते हैं। ये सवाल का एक बहुत ही बेहतरीन अप्रोच है, मुझे लगता है इस तरह के सवाल परसेंटेज से पूछा गया और आपका अप्रोच क्या होना चाहिए इस पर थोड़ा बात करिए। बोला कि एग्जाम में अस्सी परसेंट स्टूडेंट जो है सो इंग्लिश में क्या किया गया, पास हुआ है, सेवेंटी परसेंट जो है सो मैथ्स में और टेन परसेंट जो है सो फेल हो गया दोनों में। तो ये फेल और पास की कहानी चल रही है, आपको ये समझ नहीं आ रहा गाइस मैं शुरुआत कहां से करूं। तो मेरा एक ही अप्रोच बोल रहा था कि भाई देखो आप बोथ सब्जेक्ट खोज लो बस, पेपर में आप सिर्फ बोथ सब्जेक्ट खोजो, आपकी अप्रोच होनी चाहिए। तो सर बोथ सब्जेक्ट तो यहां दिख रहा है हमको, देखिए बोथ सब्जेक्ट का डेटा यहां पर है। हम बोले अगर बोथ सब्जेक्ट का डेटा अगर फेल है तो याद रखिए वेन डायग्राम फेल बनाएंगे, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कितने बच्चे पास हो रहे हैं, जो पास कर रहे हैं उसको फेल करा देंगे। क्लियर है क्या? तो वेन डायग्राम पास का या फेल का बनेगा, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ क्या? की पॉइंट क्या है दोस्त? बोथ सब्जेक्ट, अगर बोथ सब्जेक्ट हमारा अगर पास का है तो पास का बनाएंगे, फेल है तो फेल का बनाएंगे। यहां फेल है तो आइए दो सब्जेक्ट का वेन डायग्राम मैं आपको बना रहा हूं, ठीक है भाई, ठीक है। ये पहला हमारा पेपर है इंग्लिश और हमारा इधर क्या है मैथ्स है, ठीक है भाई। चलो किसका बन रहा है, फेल या पास का? तो फेल का, ये भी याद रखिएगा, हम लोग वेन डायग्राम फेल का बना रहे हैं। 80% बच्चा इंग्लिश में पास करा, मतलब फेल कितना करता होगा बताओ, 20%, तो 20% बाहर लिख देना, ठीक है भाई। आओ 70% मैथ्स में अगर पास करा फेल कितना करता होगा, तो आप बोल सकते हैं सर 30%, कितना 30%। अच्छा एक बात, ये हमारा दोनों पोर्शन है ना, ये दोनों का, तो दोनों का कितना 10% फेल है, इसको यहाँ पे 10% चिपका दीजिए। अब मेरा एक सवाल होगा आपसे, फेल इन मैथ्स और फेल इन ओनली मैथ्स में क्या अंतर है, सीख लीजिए। अगर फेल इन मैथ्स बोल रहा है तो ये टोटल, लेकिन ओनली मैथ्स बोल रहा है तो सिर्फ ये वाला पोर्शन देख लीजिए, इस पोर्शन को, ठीक है। तो टोटल मान आपको दिया 30, हमको ओनली चाहिए तो 10 घटा दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका 20। क्लियर है, ये क्या होगा आपका 20, ठीक। आइए उसी तरीके से फेल इन इंग्लिश और फेल इन ओनली इंग्लिश में क्या अंतर है, तो आप अगर ये टोटल काउंट करोगे 20 जो कि फेल इन इंग्लिश है, लेकिन हमको ओनली इंग्लिश ये 10 को क्या करना होगा आपको माइनस करना पड़ेगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्त 10%। तो अगर ये वेन डायग्राम अगर आप क्लियर कर लिए होंगे तो मैं उम्मीद करता हूं यहां तक आपको क्लियर रहा होगा, ठीक। आइए बात करते हैं, अब हम लोग बात करते हैं कि दोनों सब्जेक्ट में कितने बच्चे जो है सो क्या हुए, पास हुए। चलिए यहां पे लिख देता हूं मैं, पास इन बोथ सब्जेक्ट, ठीक है। तो क्या करना होगा, देखिए बोथ सब्जेक्ट, तो दोस्त इतना करना है कि 100% का मतलब फेल और पास दोनों होता है, उसमें से इन तीनों का इंडिविजुअल मान को जोड़ के घटा दो, बात खत्म। तो अगर इन तीनों को जोड़िएगा, देखिएगा 10 10 20 और 20 कितना 40, तो 40% घटाइएगा, इसका मतलब 60% जो बच्चे हैं ना वो दोनों सब्जेक्ट में क्या हुए, पास। लेकिन पेपर में बोला ना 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 कि सर 144 से पास हुआ है, हम बोले सुनिए ध्यान ध्यान सुनिएगा, हम बोले इसका मतलब मेरा, हम तो बोल रहे हैं 60%, मेरा मेरा 60% का मान आप 144 बोल रहे हैं, बोलिए तो 60% हम 144 कर दीजिए, हम 100% का मान निकाल देंगे, टोटल बच्चा निकल जाएगा। चलिए तो 144, ठीक है, डिवाइड बाय कितना 60, और हमको किसका चाहिए 1% नहीं, हम तो 100% की बात करें, टोटल तो 100 होगा ना भाई। चलो तो 100% की बात कर लीजिए, सवाल खत्म कर दीजिए। 144 डिवाइड बाई 60 तो था ही, इंटू 100 कर दीजिएगा। चलिए 20 से का टेबल पढ़ दीजिए, 20 पंचे 100, 20 से 3 बार में, ठीक है, और 3 से कट रहा है 48 दिया होता है 144, और 48 गुने 5 होता है कितना 240। मतलब टोटल जो स्टूडेंट रहा होगा दोस्त कितना रहा होगा 240। कौन सा ऑप्शन है आपका C, this is your exact right answer. Clear है क्या? तो जो अप्रोच बताया मैंने याद रखिएगा, किसी भी पेपर लगा लो बन जाएगा। क्लियर है, बोथ सब्जेक्ट को ढूंढना है। चलिए अगला सवाल, ठीक है, अगला सवाल बोला है कि if the square of sum of two numbers is equal to four times of their product. बताऊं इस क्वेश्चन में बहुत स्टूडेंट फिसल गया होगा, बहुत स्टूडेंट। बताऊं मैं तो ऑप्शन से करता सवाल को, हालांकि मैं दोनों तरीके दिखा रहा हूं, बट पेपर में फिसल जाते हैं, आप मैं गारंटी बता रहा हूं। चलिए यहां पे बोला है दो नंबर का सम का स्क्वायर, या समझा करो तो ए पहला नंबर एक्स मान लूंगा, दूसरा वाई मान लूंगा, इनका स्क्वायर जो है ना वो चार गुना है इनके प्रोडक्ट का, ठीक है भाई, इनके प्रोडक्ट का। ये इसका सही क्वेश्चन। मैंने कई बच्चे पेपर में फिसल करके गलती कर दिया होगा कि x square plus Y square बराबर फोर एक्स वाई। अब ऑनेस्टली बोलिएगा कि आप ये बहुत कितने बच्चे करके आए थे, अगर ये करके आएंगे कभी आंसर आपका मैच नहीं करेगा। क्लियर है क्या? वो नहीं करना है, ठीक। आइए अब इसको सॉल्व कर लीजिए। सर इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर में कर दूंगा, बोला कर लीजिए, तो इसको ब्रेक कर लीजिए, तो x square plus Y square plus का टू एक्स वाई और ये माइनस फोर एक्स वाई उधर क्या करेगा, इसको इधर लाइए तो, तो माइनस में आ जाएगा, तो माइनस का फोर एक्स वाई और इक्वल टू क्या होगा दोस्त, जीरो। चलिए अगले स्टेप में आपका आंसर है तो एक्स स्क्वायर दोस्त प्लस वाई स्क्वायर और ये माइनस हो जाएगा, क्यों, चार माइनस चार में माइनस दो जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस का two x y equal to zero. आपको नजर आ गया ना, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर है गाइस। तो आइए यहाँ बात कर लीजिए सर, ये एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बराबर जीरो और यहाँ से आपको नजर आ गया कि एक्स बराबर क्या हो गया वाई। तो जो जिसमें इक्वेशन इक्वल होगा रेशियो, देख लो सी ऑप्शन है, यहाँ पे रेशियो इक्वल है। क्लियर है क्या? बट पेपर में मेरे हिसाब से ये नहीं करना था आपको, अगर ऑप्शन से करते जल्दी आंसर आता। क्लियर है क्या? आइए बात करते हैं ऑप्शन का अप्रोच क्या होना चाहिए था, ठीक। पहले इसको आप स्क्रीनशॉट ले चुके हैं उम्मीद करते हैं। आइए ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूं, ठीक है, ठीक है। चलो देखिए मेरे हिसाब से ना आप ऑप्शन से ही प्लग इन करते मान और सीधा सीधा वेरीफाई करते और आपके पास आंसर आ जाता। चलिए एक बार देख देख लेते हैं कैसे कैसे ऐसा हो सकता था ये, ठीक है। बस ये क्वेश्चन आप बना लेते हैं यहीं पे से, है ना, सेटिस्फाई करा लेते हैं। देखिए इतना डेटा बड़ा आसान आसान है तो जल्दी हो जाता है। तो इसी को एक बार रख के देख लो ना, वन और वन देखो left hand right hand side दोनों क्या होगा, इक्वल आना चाहिए। तो ये वन प्लस वन देख लो, स्क्वायर कर लो इसको, तो फोर इंटू ये वन इंटू वन, तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो दो का स्क्वायर, ये दो का स्क्वायर और ये भी कितना हो गया फोर। तो देखिए इधर ही फोर आ रहा है, इधर ही फोर आ रहा है, तो वेरीफाई हो गया। तो ये जल्दी कर लेता आप ऑप्शन से, ठीक है भाई। चलो आगे बात करते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा, बहुत ही एक खूबसूरत और एक आसान सा सवाल है मेरे हिसाब से। बोला एक बेलन की जो त्रिज्या है ना उसको दोगुनी कर दी जाती है और ऊंचाई में कोई परिवर्तन नहीं करती है। चलिए मैं बात करता हूं, चलिए मान लो पहले इसकी रेडियस वन रहा होगा, रेशियो से बात करो ना, तो बाद में इसकी रेडियस क्या हो गया, दो गुना का मतलब क्या हो गया टू मान ले, ठीक है। पहले इसकी हाइट एच वन वन था, तो बाद में भी इसकी हाइट एच टू वन ही रहा है, क्योंकि कोई परिवर्तन किया नहीं है। अपने मन से डेटा मानने में क्या होगा कि आपको कैलकुलेशन थोड़ी कम करना होगा, ठीक है। अपने हिसाब से पेपर को है ना सॉल्व कर सकते हो।
सवाल इतना बोला था सर उसके वॉल्यूम है ना, क्या क्या होगा, इसके वॉल्यूम में क्या परिवर्तन होगा। तो हम एक बात बताइए, बेलन का वॉल्यूम क्या होगा, है ना, वी वन और वी टू. तो वॉल्यूम का फॉर्मूला आपको पता है, पाई आर स्क्वायर क्या एच, तो यहाँ पे आर वन ले लें और यहाँ पे एच वन ले लें। पाई से कोई फर्क नहीं पड़ता, याद रखिएगा रेशियो पे कटना ही है, ठीक है। तो पाई ये are to का होल स्क्वायर और इंटू क्या होगा दोस्त, ये एच टू। सर ये कैंसिल कर दीजिए, अब यहाँ पे मान रख दीजिएगा ये वन है तो वन का होल स्क्वायर कर दीजिए और ये भी वन है, इसको वन लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा सीधा ये टू दिया हुआ है तो टू का क्या करना आप, होल स्क्वायर इंटू वन। तो आप देख सकते हैं सर ये वन बाई क्या होगा फोर, मतलब नया जो वॉल्यूम होगा पुराने वाले से कितना है, चार गुना है। कितना दोस्त, चार गुना है, ठीक है, चार गुना है। देख लो कौन सा है, कौन सा, चार, कहाँ चार गुना लिखा है, फोर टाइम्स। क्लियर है, चलिए चार गुना क्लियर है ना। चलिए बात करते हैं अगला सवाल, ठीक। एक बड़ा बेहतरीन सवाल है और ये वो सवाल है जिसका ऑप्शन उन्होंने गलत दिया है, ठीक है। सवाल तो बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन उन्होंने गलत सेट कर दिया, वो सवाल है। चलिए बात करते हैं कैसे, देखिए इन्हीं को सॉल्व कर लो ना यार, देखो ये सॉल्व करते हैं, ज्यादा वक्त देने की जरूरत नहीं पड़ेगा मुझे लगता है। देखो वहां पे सात तिया इक्कीस है ना, तो इक्कीस बट्टे कितना हो जाएगा चालीस, यही सवाल सॉल्व हो जाएगा। माइनस का वन बाई कितना फाइव और प्लस का वन बाई फोर, ठीक है। और प्लस अगर इसका स्क्वायर यहीं ब्रेक कर दो ना, तीन का स्क्वायर नौ होगा, दो का स्क्वायर चार, मतलब नौ बटे कितना हो जाएगा गाइस चार होगा, ठीक। आइए इसका एक बार एलसीएम अगर आप लेके बात कर सकते हैं, बात कर लीजिए, बहुत ही आसान पेपर में था, ठीक है। चलिए चालीस हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे कुछ नहीं छेड़छाड़ करना, यहाँ पे ट्वेंटी वन रहने दीजिएगा। यहाँ पे पांच से अगर इसको डिवाइड करो कितना बार हो जाएगा गाइस, आठ बार, ठीक है, माइनस के साथ प्लस चार से डिवाइड करो तो चालीस दस बार में जाएगा, तो यहाँ दस कर दीजिए प्लस, और ये नौ गुने कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, क्योंकि चार से डिवाइड करेंगे तो दस बार में। तो सिंपल आप सॉल्व करिए ना, तो ये नब्बे हो गया प्लस दस सौ, और यहाँ पे कितना होगा एक सौ इक्कीस। थोड़ा कैलकुलेशन में डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक। देखो जो जो प्लस में उसको एक साथ रख लो, तो ये नाइन्टी हो गया प्लस दस hundred plus one twenty one, one twenty one minus का कितना होगा एट, और डिवाइड बाई कितना होगा दोस्त फोर्टी। अगर आप बात करिए तब मुझे बताइए कितना हो जाएगा यहाँ पे एक सौ तेरह। तो एक सौ तेरह को अगर चालीस से भाग देंगे तो कौन सा ऑप्शन होगा, टू टाइम्स एट्टी जाएगा और ऊपर में क्या बचेगा thirty three is to forty, जो एक भी ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा था, हमारे हिसाब से ऑप्शन ये होना चाहिए आंसर। क्लियर है दोस्त? चलिए ये उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। आइए आपका अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा रहा। एक बहुत ही सिंपल सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है, मुझे लगता है इसमें कोई भी पेन चलाने किसी बच्चे को नहीं आना चाहिए, बिना पेन चलाए ऑप्शन हम टिक कर सकते थे। बोला sum of money at the simple interest double in six years, मतलब कुछ पैसे को ऐसा समझो ना, कुछ पैसे आप बैंक में रखे और वो डबल हो गया, तो हम एक ही बात समझाते हैं भाई, सौ रुपया मान लो ना, सौ मानना, एक्स मत मानिएगा, क्लियर है। हम मान लेते हैं भाई कि चलो सौ रुपया हम रखिए बैंक में और ये हो कितना गया डबल, मतलब दो सौ हो गया। तो भाई जो पैसा बैंक में रहता है उसको प्रिंसिपल बोलते हैं, यानी मूलधन, और जो बढ़कर हो जाता है उसको क्या बोलते हैं, मिश्रधन अमाउंट। तो आप मुझे बताइएगा सौ से दो सौ रुपया हो गया, मतलब आपको बैंक से कितना इंटरेस्ट मिला सौ, मतलब आपको सौ रुपया इंटरेस्ट कमाने में कितना साल लग गया, तो सवाल बोला सर छह साल लग गया। समझिएगा एकदम एक लाइन में आंसर है। बोला सर चार गुना होने में कितना समय लगेगा, चार गुना का क्या मतलब समझते हैं कि सौ रुपया रखेंगे और हमारा हो जाएगा कितना चार सौ हो जाएगा दोस्त, क्या होगा चार सौ हो जाएगा। इसका मतलब आप कितना इंटरेस्ट कमा रहे हो अब इससे तीन सौ, देख लो तीन सौ, चार गुना होना मतलब चार सौ, तीन सौ, तो अब मुझे सौ कमाने में छह साल, तो तीन सौ कमाने में कितना गुना होगा, तो ये तीन गुना दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, तो टाइम भी तीन गुना कर दो ना भाई, खत्म। तो सर टाइम को भी तीन गुना कर देंगे तो छह या कितना हो जाएगा बोलिएगा, तो सर अठारह साल लग जाएगा। कितना हो जाएगा आंसर इसका, अठारह साल, ठीक है। तो आंसर बहुत सिंपल तरीके से मार सकते थे, अठारह साल। देखिए सीधा सौ कमाने में छह साल, तो तीन सौ कमाने में कितना, तो तीन गुना मतलब छह अठारह साल। कौन सा ऑप्शन है आपका, फर्स्ट। क्लियर है क्या? तो this is exact right answer, उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। ये सवाल मुझे लगता है कॉपी में ना पिछले चार साल से करा रहा हूं ना एग्जैक्ट। और ये क्वेश्चन आपके कहां का पूछे हैं मैं बता दूं, ये क्वेश्चन आपके पहले पटवारी में पूछे जा चुके हैं, ये सीजीएल में पूछ चुका है, एसएससी सीएचएसएल में पूछ चुका है, तो ये कई बार पूछा गया सवाल है डेटा के साथ, फिर भी बच्चे फिसल गए होंगे। बताऊं क्यों? सवाल बोला था सर सी का मान निकालो, तो बच्चे को यह लगता होगा सर सी का मान निकालना बेहद आसान है। क्यों? सी का मान के लिए आप लोग a plus B plus C में से आप लोग ए बी घटा दिए होंगे, तो ए और बी का मान घटा दिए होंगे, तो ए, ए देखो यहाँ पे a plus B plus C का मान कितना दिया गया है, चौदह, है ना, और ए और बी, ए प्लस बी का मान यहाँ पे सवाल आपको रेशियो में दिया हुआ था, बट कई बच्चे रेशियो को थोड़ा समझते हैं, वो तो डेटा समझ जाते हैं उसको, है ना। छह घटा करके और आंसर सीधा सीधा आठ मार के आए होंगे और उसका मान गलत हो गया होगा, ठीक, क्योंकि आप रेशियो नहीं समझते इस बात को। आपको रियल मान में अगर जो बच्चे ऐसे किए इसका मतलब वो रियल मान और रेशियो में अंतर ही नहीं समझ रहे, ठीक, ऐसी बिल्कुल भी ना करें, आंसर गलत आपका। आइए बात करते हैं, देखिए रेशियो का सवाल है, बात कर लीजिएगा। A प्लस बी का मान, देखिए किसी भी रेशियो को रियल मान में चेंज करना हो तो कोई वेरिएबल के साथ लेके आइए इसको, तो उसको हम के ले लेता हूं, ठीक है, हम उसको सिक्स के ले लेता हूं, ठीक है। चलिए बी प्लस सी का मान आप बताइए कितना हो जाएगा गाइज, वो सेवन के। सर यहाँ पे सी प्लस ए का मान कितना हो जाएगा इसका बोलिएगा, एट के। एक बार इसको जोड़ लीजिए फटाफट से, तो जोड़ेंगे देखिए ए दो बार दिख रहा है, बी दो बार, सी दो बार, तो जोड़ेंगे तो two A plus two B C plus two C common करिए टू को, तो क्या हो जाएगा A plus B plus guys C बराबर इसको जोड़िए ट्वेंटी वन के आ गया, कितना ट्वेंटी वन के, ध्यान सुनिएगा ट्वेंटी वन के। क्या करें, A plus B plus C का मान सवाल कितना दिया फोर्टीन, तो रख दीजिए, प्लग इन करिए यहाँ पे मान, तो सर यहाँ पे चौदह रख दूं, हम बोले हाँ, तो यहाँ से के का मान आपका बड़ा आसानी से निकल गया, के का मान देखिए सात से कराइए दो बार में, सात से कराइए तीन बार में, तो दो दूनी चार बटे तीन, तो यहाँ से के का मान कितना निकल गया आपका फोर, समझिएगा फोर बाई कितना थ्री, समझिए सर के का मान निकलते सवाल ने दम तोड़ दिया, क्योंकि मेरी बात समझिएगा यहाँ पे सवाल सी पूछा था, तो आप मुझे बताइए a plus B plus C में हम ए और बी का मान को घटाऊंगा, लेकिन रुकिए इसका मान तो 14 तो दिया हुआ था, लेकिन इसका मान आप यहाँ पे 6 के घटाओगे कि 6 घटाओगे, 6 क्यों घटाओगे भाई, किसी को रियल मान में चेंज करने का तरीका यही कि वेरिएबल के साथ 6 के घटाओ ना, आप के का मान निकाल करके बैठे हैं आप, तो प्लग इन कर दीजिएगा, आपके पास आंसर होगा। सर के का मान यहाँ पे क्या निकाले फोर बाई बोलिएगा इस कितना थ्री, तो थ्री से कैंसिल करिए टू टाइम्स, तो चार दिन आठ को घटाइएगा, ठीक है, तो चौदह में से जब आठ चला जाएगा तो आंसर क्या होगा अब छह, तो six is your right answer, ना कि आठ। क्लियर है? तो कौन सा ऑप्शन है आप देख सकते हैं फर्स्ट, तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा नजर आने वाला है, ठीक है।
एक बेहद ही खूबसूरत सवाल, मुझे लगता है इस पर ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए था, ये बात कर लेते हैं सिंप्लीफिकेशन का। सॉल्व कर लो ना, दो दिन क्या होगा, छह प्लस दो कितना हो जाएगा बोलिएगा, आठ बटे कितना तीन, मल्टीप्लीकेशन में ज्यादा तकलीफ नहीं होगा। चार तीन बारह प्लस एक कितना हो जाएगा, तेरह बटे कितना तीन, ठीक है। और यहाँ सॉल्व कर लो कितना हो जाएगा ये पंद्रह, पंद्रह बटे कितना होगा, ठीक है तेरह, तो तेरह से तेरह डायरेक्ट ही कट रहा है भाई, तीन से कट रहा है कितना बार में, पांच बार में, तो सीधा सीधा आठ पंचे चालीस बटे कितना तीन। तो ये पटवारी का पेपर है, बहुत ज्यादा टफ सवाल नहीं आ रहा है, घबराइए मत। This is your first option, ठीक है। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल नजर आ रही है, ठीक है। देखिए बहुत ही सिंपल सवाल मेरे हिसाब से, बस आपको मेंसुरेशन की छोटी छोटी फॉर्मूले याद होनी चाहिए, ठीक है। पेपर में आप कर ले जाओगे, बहुत डीप की जरूरत नहीं है पढ़ने का। यहाँ पे स्फेरिकल जो बैलून है ना, उसका रेडियस जो है सो बढ़ गया तीन गुने से, मतलब फिर वही बात है, अभी इस तरह सवाल किए थे, अगर आर वन अगर एक रहा होगा, तीन गुना का मतलब बाद का रेडियस को हम तीन ले लेंगे। क्लियर है क्या? कुछ भी मानने की जरूरत नहीं है, ठीक। आगे लिखा है कि सरफेस एरिया जो है सो बैलून का आफ्टर the है ना पंपिंग द एयर, एयर हवा भरने के बाद ए टू जो है सो है ना ए टू है, and it's the surface area before the air, मतलब हवा भरने से पहले इसकी सरफेस एरिया ए वन है और बाद में क्या हो गया ए टू हो गया। तो सरफेस एरिया आपको पता है, है ना, गोला का क्या होता है उस पर रख देंगे, और बाद में पूछा था कि इसका क्या होगा रेशियो, तो हम बोले ठीक है कोई दिक्कत की बात थोड़ा ना है, ए वन और ए टू का बस आप फॉर्मूला बता दीजिए क्या होगा, बताइएगा फटाफट से बताइए। फोर पाई आर वन का स्क्वायर, तो भाई फोर पाई का कोई काम है क्या? कोई काम नहीं है, ठीक है। चलिए कांस्टेंट आपको आकर के बेवजह परेशान करती है, ठीक है, इसको पहले निपटा डालिए, पहले निपटाइए, कोई दिक्कत नहीं है। सर ये आर वन का मान वन है तो हम बोले ठीक है वन का स्क्वायर, ठीक है, और ये are to का मान थ्री है तो थ्री का होल स्क्वायर, तो क्या होगा एक बटे कितना हो गया नौ। एक्चुअली सवाल में ए वन ए टू पूछा इसलिए आपका आंसर बिल्कुल कौन सही है, डी, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे कुछ ये रहा, एक बेहद ये कॉपी का सवाल है यार, कितनी बार मैं बताऊं कि देखो, चलिए सवाल में बात करते हैं एक बार हम। आप एक्स और वाई मान मान के परेशान हो गए होंगे, लेकिन नहीं, ये एक लाइन का सवाल है, समझो इस बात को। बोलता है एक लड़का अपने सामान्य चाल से है ना कि पांच बटे नौ के चाल से अगर चलता है तो पंद्रह मिनट लेट से स्कूल पहुंचता है। तो जब भी ये बोला क्या कि five by nine of its usual speed का मतलब ये हुआ, पहले कौन सा समझो, अगर आप अपने घर से अगर कोई इंस्टीट्यूट जाते हो तो भाई अगर आप अपनी बाइक की स्पीड तेज कर लेते हो तो आपको समय कम लगता है, जल्दी पहुंच जाते हो। स्पीड ज्यादा तो समय कम, अगर आप धीरे धीरे देखते हुए जा रहे हो तो क्या होगा, टाइम ज्यादा लगेगा, ठीक। उस केस में क्या होता है दोस्त कि आपको अगर स्पीड कम तो टाइम ज्यादा, मतलब एक बात समझ में आ गया होगा मुझे कि स्पीड और टाइम का जो है ना, यहां पे देखिएगा स्पीड और टाइम का रेशियो जस्ट क्या होता है, इनवर्स नेचर का होता है। तो पहले इसकी चाल कितना थी, फाइव बाई नाइन का मतलब नाइन जो हो गया ना, ये हो गई इसकी ओरिजिनल चाल, मतलब पहले वाली चाल, क्लियर है क्या, ये हो गई इसकी ओरिजिनल स्पीड। तो मैं यहां पे लिख दे रहा हूं है ना, पहले और ये हो गया हमारा कौन, बाद, ठीक है। तो पहले कितना था, पहले 40 की 9 थी, अब बाद में कितना हो गया 5, ठीक है। इसको रिवर्स कर दें आप आराम से, तो क्या हो जाएगा भाई, इसको रिवर्स कर दोगे टाइम क्या हो जाएगा 5 और 9। ध्यान सुनिएगा, इसका मतलब हमें अब अगर हम अपनी चाल 9 से 5 कर लिए तो हमें जो है सो मान लो 4 यूनिट ज्यादा समय लग रहा है। और सवाल बोला नहीं नहीं नहीं, नहीं हम तो 15 मिनट लेट थे, मतलब यही 4 का मान सवाल कितना दिया आपको देख लीजिएगा, कितना दिया 15 मिनट, ठीक। तो 4 का मान 15 मिनट, तो यहां से मुझे बताइएगा एक रेशियो का मान क्या होगा, एक रेशियो का मान क्या होगा, तो आप बोलिएगा 15 बटे कितना 4 मिनट। हमको एक नहीं, हमको यूजुअल टाइम पूछा, यूजुअल टाइम का मतलब 5, तो 5 का मान अगर देखिएगा तो 5 गुने 15 बटे कितना 4, तो क्या होगा 75 बटे कितना 4। तो कौन सा ऑप्शन एक बार देख सकते हैं, 75 बटे 4 कौन सा डी ऑप्शन है। उम्मीद करते हैं गाइस बहुत ही आसान सवाल है, खूबसूरत सवाल है, बहुत जल्दी आंसर आ गया होगा। चलिए आपका है ना, अब आपका सवाल क्या है बात कर लीजिए। हाउ मच है ना, क्या लिखा है, how much will be the average of the है ना square of the natural number from 1 to 40। यार बड़ा सिंपल सवाल है, बताऊं, ये पूरी तरह से फार्मूला बेस्ड सवाल है, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आप सम निकालना सीख लीजिए, है ना, आप सम निकालना सीखिए। अगर एवरेज तक का अगर नंबर देखो, फर्स्ट एन नेचुरल नंबर तक का अगर स्क्वायर का फॉर्मूला अगर याद होगा ना तो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलिए, अगर भूल भी गए होंगे पेपर में कोई दिक्कत नहीं है, अगर यहाँ तक अगर आप एन तक चले जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसका फॉर्मूला क्या था दोस्त, एन इंटू, ठीक है, n plus one into two n plus one divide by कितना सिक्स। लेकिन ये सम है, हमें एवरेज ने पूछा है, और एवरेज का मतलब क्या था, sum of the term upon total number of term. तो चलिए एवरेज यहीं से निकाल देता हूँ ना, बस आपको चिपका देना था, ठीक है। तो आप देखिए एवरेज सम, सम का फॉर्मूला भी वहां पे लिख दिया हूं, देखो वही चिपका रहा हूं यहां से, two n plus one divide by six. और टोटल नंबर कितना है सर, एन नंबर है, तो एन से भाग दे दीजिए ना, तो ये एन एन लिपट जाएगा। और यहां तक एन का मान एक चालीस तक है, चालीस तक बोला तो एन का मान कितना हो गया फोर्टी, तो यहां पर रख दीजिए फोर्टी प्लस वन, डायरेक्ट लिख रहा हूं समझिएगा, एन का मान फोर्टी है, फोर्टी प्लस वन कितना हो जाएगा फोर्टी वन, ठीक। और यहाँ पे चालीस गुने दो अस्सी प्लस एक इक्यासी, और ये कितना हो जाएगा आपका डिवाइड कितना होगा सिक्स, ठीक है। तो अगर इसको चाहो तो आप क्या जब इंटू कर लो, इंटू कर लो, वन और वन कितना हो गया वन, ठीक है, चार और आठ, आठ चार बारह के दो, ठीक है, कैरी वन, आठ चौ बत्तीस प्लस एक कितना होगा तैंतीस। थोड़ा कैलकुलेशन में शॉर्ट ट्रिक से किया, और है ना छप्पन, सुनो आप मेरी बात, पूरा ऑप्शन कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, पूरा क्यों करोगे, छप्पन से तीस, पांच सौ में एक ही ऑप्शन है, तो बिना सॉल्व किए भी आंसर टिक कर सकते थे, ठीक है। पांच सौ में सारे ऑप्शन तो है नहीं, तो काहे पेपर में टाइम खराब करोगे, ठीक है। तो आपका एक ही ऑप्शन है पांच सौ समथिंग, तो टिक करिए, आगे निकलिए। अगले अगला कुछ सवाल बच गई और हम बात करते हैं। देखिए सर इंडस्ट्री से एक और सवाल, बहुत ही आसान सवाल है गाइस, बट ये क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको तीन छोटी सी बेसिक सी कॉन्सेप्ट बता दूं, जो आप अगर भूल गए होंगे तो कोई बात नहीं है। पहला कॉन्सेप्ट ये होगा आपका, A to the power x into a to the power अगर मान लो y है, तो भाई दो टर्म अगर इनटू में होता है बेस समान होती है पावर ऐड हो जाती है। ये बेसिक अगर कोई बात अगर भूल गए तो मैं रिकैप करा देता हूं, कोई है ना घबराने की बात नहीं है। दूसरा a to the power x upon a to the power y, तो भाई अगर बेस समान हो, सेम दो टर्म हो, तो भाई पावर क्या होगी, माइनस हो जाएगी, तो a to the power क्या होगा, x माइनस वाई, ठीक है। और एक आखिरी सवाल, x to the power m to the power अगर n है, इसका मतलब यहां पे गाइस होगा x to the power m into क्या बोलो n, ठीक है। ये तीन ही में से इस क्या होगा, एक कोई कॉन्सेप्ट इसका इस्तेमाल हुआ होगा, ये बात कर लेते हैं। सवाल है p to the power कितना फोर और ये क्या हो जाएगा p का पावर कितना हो गया नाइन बराबर p to the power कितना हो गया r। देखिए तीन दूनी कितना छह, तो यहीं पे डायरेक्ट लिख रहा हूं ना यहाँ पे, तो सर यहां से क्या होगा p to the power कितना हो गया six into p to the power कितना फोर और ये क्या हो गया p to the power देखिएगा नाइन बराबर p to the power r। समझिएगा एक लाइन में जो सॉल्व करिए पहले, ये जुड़ जाएगा, देखो छह और चार दस में से नौ जाएगा एक बच गया, हालांकि मैं आपको जोड़ के दिखाता हूँ, यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहा हूँ। P to the power देखिए जोड़ दीजिएगा छह प्लस चार और माइनस कितना होगा नौ बराबर p to the power r। तो उम्मीद करते हैं कि r का मान एक आ रहा होगा आपका, ठीक है। तो जिन जिन बच्चों का आंसर r बराबर एक है, इसका मतलब बिल्कुल आप सही है। कौन सा ऑप्शन आपका फर्स्ट, क्लियर है क्या? This is your first answer. चलिए दो चार सवाल और बच गए, मैं देख लेता हूं फटाफट से, ठीक है। ये तो बहुत ही आसान सवाल है यार, देखो फ्रैक्शन का एलसीएम निकालना बेहद आसान है, पता हो कैसे? फ्रैक्शन का एलसीएम का मतलब होता है न्यूमरेटर का एलसीएम यानी कि अंश का एलसीएम। अब एलसीएम निकालने का मैं आपको बिल्कुल बिना पेन चलाए जो तरीका होता है वो कराऊंगा, पेन उन चलाना मत, ठीक है। तो सर 36, 48 और क्या 72 है ना, और नीचे वाले डिनोमिनेटर का एचसीएफ निकाला जाता है, एचसीएफ। तो एचसीएफ किसका किसका हो जाएगा बताओगे, 225 डन, 150, ठीक है, और ये हो जाएगा 65, कोई दिक्कत नहीं है। सर बिना पेन चलाए इसका एलसीएम कैसे निकलेगा? हम बोले सुनिए, ध्यान सुनिएगा, अप्रोच सबसे बड़ा टर्म कौन सा है 72, ठीक। तो 72 को छोड़ करके बाकी जो दो टर्म है, क्या ये दोनों टर्म 72 को भाग दे रहा है क्या एक साथ? एक साथ नहीं दे रहा है, ये तो दे रही है, ये नहीं दे रही है, मतलब ये एलसीएम नहीं हो सकता है। तो सबसे बड़ी टर्म का डबल।